Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज की इस वीडियो में हम लोग यूपीपीएससी 2020 geography मेंस से एक प्रश्न को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आज का क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे, give an account of erosional landform produced by wind. Hindi में है पवन द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थल रूपों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे आपसे क्या पूछा है, जो हमारी बहुत सारी जो जियोमॉर्फिक एजेंट होती हैं उसमें एक wind भी एजेंट होती है, ठीक है। तो wind जियोमॉर्फिक एजेंट द्वारा जो इरोजनल landform जो क्रिएट होते हैं, ठीक है, डिपोजिशनल यहाँ पे landform की बात नहीं कर रहा है, wind जो आ, हमारी जियोमॉर्फिक एजेंट होती है उसके द्वारा इरोजनल landform जो क्रिएट होता है उसको आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, कौन-कौन सी इरोजनल landform wind create करता है, ठीक है। तो I hope यहाँ पे क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले यहाँ पे इंट्रोडक्शन पार्ट में आप थोड़ा सा जो wind जियोमॉर्फिक एजेंट है उसके बारे में आप यहाँ पे बताओगे। तो जो wind होती है बहुत ही एक्टिव हमारी जियोमॉर्फिक एजेंट है जो कि डिजर्ट एरिया में एक्टिव होती है और डिजर्ट एरिया में जहाँ पे लिटिल वेजिटेशन होता है और स्ट्रॉन्ग हमारी सरफेस विंड्स होती है। तो सरफेस विंड्स स्ट्रॉन्ग होता है, लिटिल वेजिटेशन होती है, तो वहाँ पे विंड्स हमारी क्या होती है, बहुत ज़्यादा एक्टिवली काम करता है और वहाँ पे इरोजनल और डिपोजिशनल landform क्रिएट करता है। और इरोजनल और डिपोजिशनल landform जो wind के द्वारा क्रिएट होता है उसको बोलते हैं एओलियन landform, ठीक है। तो एओलियन landform भी हम बोलते हैं जब हमारी wind के द्वारा जो landform क्रिएट होते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे सिर्फ इरोजनल landform की बात पूछ कर रहा है। तो इरोजनल landform आप डिजर्ट एरिया में जो wind क्रिएट होती है उसमें महत्वपूर्ण जो है वो हमारी चार यहाँ पे महत्वपूर्ण landform है। पहला है हमारा इंसलबर्ग या मोनाड नॉक भी बोलते हैं इसको। दूसरा है यहाँ पे जुगेन, तीसरी है हमारी मशरूम रॉक और चौथी हमारी पेडी प्लेन्स। तो चार हमारी बहुत ही महत्वपूर्ण इरोजनल landform wind द्वारा क्रिएट होते हैं डिजर्ट एरिया में। अब इन चारों landform को आपको इमेज की सहायता से आपको बताना है और थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन भी करना है, यानी कि लिखना भी है उसके होती क्या है। तो इंसलबर्ग या मोनाड नॉक की बात करें तो ये कैसे क्रिएट होती है, ये आप देख सकते हो कि ये डिजर्ट एरिया है। डिजर्ट एरिया में सबसे ऊंचे जो टीला होती है, ठीक है, ये रॉक चट्टानी होती है, इसको बोलते हैं इंसलबर्ग।
ये तब होता है, एक्चुअली क्या होता है कि स्टार्टिंग में ये टीला नहीं होता है, ये समतल ही होता है, लेकिन विंड्स क्या करता है धीमे धीमे इसके जो सराउंडिंग है वो हमारी सॉफ्ट रॉक की होती है और ये हमारी हार्ड रॉक का होता है। तो धीमे धीमे क्या करता है, wind जो होती है सराउंडिंग जो सॉफ्ट रॉक है उसको इरोड करती जाती है और इरोड करके इसको समतल कर देती है। लेकिन इंसलबर्ग तब फॉर्म होता है जब हमारी बहुत ही हार्ड रॉक होती है, जैसे इग्नियस यहाँ पे रॉक होंगी, वो हार्ड रॉक होंगी, इसको इरोड नहीं कर पाता है। तो सराउंडिंग में जैसे एक ऊंचा एक हिल टाइप का दिखने को मिलेगा या बहुत बड़ा पत्थर देखने को मिलेगा, इसको बोलते हैं इंसलबर्ग या मोनॉल्ड मोनॉड नॉक। ठीक है, तो हमारी इंसलबर्ग हमारी इरोजनल लैंडफॉर्म हो गई। कैसे क्रिएट होती है कि हमारी जो हार्ड रॉक होती है उसको इरोड नहीं कर पाती है और सॉफ्ट रॉक को इरोड कर देती है। तो यहाँ पे हार्ड रॉक जो होती है, हार्ड जो रॉक होती है वो हमारी बहुत ही ऊंचे दिखती है, इसको बोलते हैं इंसलबर्ग। ठीक है, ये हमारी पहली इरोजनल लैंडफॉर्म हो गई। दूसरी हमारी है जुगेन। जुगेन लैंडफॉर्म एक तरह से टेबल नुमा शेप होती है, ये भी सेम है। यहाँ पे जुगेन जो लैंडफॉर्म होती है वो भी हार्ड और सॉफ्ट रॉक से ही आ, फिनो, आ, जो फिनोमेना होती है उसी से क्रिएट होती है। एक्चुअली जुगेन रॉक ये हमारी हार्ड रॉक होती है, सराउंडिंग में सॉफ्ट रॉक होती है। विंड्स क्या करती है, इसको इरोड करती रहती है सॉफ्ट रॉक को, लेकिन इस जो जुगेन इसको जो एरिया है इसको इरोड नहीं कर पाती है और टेबल नुमा जो शेप हमारी बन जाती है उसको बोलते हैं जुगेन। यहाँ पे हिल जैसा एरिया होती है उसको बोलते हैं इंसलबर्ग। टेबल नुमा जो हमारी जो हमारी शेप जो बचती है उसको बोलते हैं जुगेन। तीसरी टाइप की यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण है mushroom rock. Mushroom rock actually mushroom जैसा देखने को मिलता है। ऐसा इसलिए एक्चुअली स्टार्टिंग में एक रॉक ही होता है, ये मान लो ऐसा रॉक हो गया, लेकिन रॉक में ही क्या होती है कि जो बॉटम पार्ट होती है ये हमारी सॉफ्टर होती है और जो अपर पार्ट होती है ये बहुत ही हार्ड होती है रॉक। तो ऐसी स्पेसिफिक रॉक जब मिलते हैं तो wind क्या करती है कि जो लोअर पार्ट होती है इसको जल्दी से इरोड कर देती है, लेकिन अपर पार्ट को जल्दी से इरोड नहीं कर पाती है। तो यहाँ पे आप देखते हो ये हमारी पिलर यहाँ पे बच जाती है और इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा लार्ज पोर्शन बच जाता है, एक मशरूम जैसा शेप बन जाता है, इसको बोलते हैं मशरूम रॉक। ये हमारी wind के द्वारा इरोजनल लैंडफॉर्म है। इसके बाद आप देखोगे तो सबसे बड़ी जो लैंडफॉर्म बनती है इरोजनल लैंडफॉर्म वो होती है पेडी प्लेन। पेडी प्लेन क्या होती है कि जो wind हमारी इरोड करते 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 क्या करती है, एक लास्ट जो सबसे फीचरलेस जो हमारी प्लेन एरिया बनती है, बिल्कुल ही समतल भूमि जो बनती है और इसके बॉटम जो होते हैं रॉकी होते हैं, ऐसे एरिया जब बनती है उसको बोलते हैं पेडी प्लेन। इसको फर्दर इरोड नहीं कर पाती है क्योंकि इसकी जो एरिया जो आप बोल सकते लेवल है ये बहुत ही कम हो जाती है। ठीक है, तो इसको बोलते हैं पेडी प्लेन। तो डिजर्ट एरिया में जो प्लेन एरिया है जिसकी जो सरफेस होती है जनरली रॉकी होती है, ऐसे इसको बोलते हैं पेडी प्लेन। तो चार हमारी मेजर इरोजनल लैंडफॉर्म winds द्वारा डिजर्ट एरिया में क्रिएट होते हैं, इसको हम लोग यहाँ पे देख लिए। ठीक है, तो ये हमारी दोस्तों आ, जो इरोजनल लैंडफॉर्म थी wind के द्वारा उसको हम लोग डिस्कस किए। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी, कोई एडिशन करना चाहते हैं यहाँ पे तो तब पर भी आप अपने थॉट को आप शेयर कीजिएगा कमेंट करके। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.